आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ सोया बिन सब्जी की ऐसी रेसिपी जिसे देखते ही आपको खाने का मन करने लगेगा सोया बिन जीने पसंदे उन्हें तो ये टेस्टी लगेंगे ही और जीने एकदम नहीं पसंदे अगर उन्हें भी इस तरीकी से बना कर देंगे तो वो भी खाना सुरू कर देंगे तो चली बनाना सुरू करते हैं तो इस टेस्टी सबजी को बनाने के लिए सबसे पहले एक बरतन में हम पानी डालेंगे और इसे गर्म होने के बाद इसमें यहाँ पर मैं डेर कप सुया भी डाल रही हूँ यह छोटे साइज के हैं आप छोटे बरे जो भी साइज जो आपके पांग डाल सकते हैं अब क्या करेंगे कि इसमें हम तीन से चार मिनट अच्छे से उबालाने देंगे उसके बाद हम गैस आफ कर देंगे तीन से चार मिनट उबालने के बाद अब इसे एक छनी में डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें पानी डाल कर ना इसे धोलेंगे जो भी इसमें जाग बगरा होते हैं अच्छे से साफ हो जाएंगे एक दो बार पानी डाल कर इसे अच्छे से धोले तो यह जब तक ठंडे हो रहे हैं हम क्या करेंगे कि आगे की तैयारी शुरू करते हैं, तो यहां पर मैंने एक बरे साइज का प्याज काट लिया इस तरीके से लंबाई में, अगर मीडियम साइज के लाओ तो आप डोल काट ले यहां पर, और यहां पर मैंने तीन टामाटर, दो इंच अद्रा कर्टुक्रा, आठ चनोल असुन की कलियां और दो हरी मिर्च लिये, अब चाहे तो हरी मिर्च यहां पर ज्यादा भी ले सकते हैं, जैसा तीखा आपको पसंद हो, अब इसे हम क्या करेंगे ना, कि अच्छे से एकदम दरदरा कूट लेंगे, इसे टेस्ट सबजी का बहुत ही अच्छा आएगा, अब हमने जो तीन ट प्याज काटकर रखे तो इसे इस तेल में डालकर इसे अच्छे से भूल लेंगे, एकदम ब्राउन कलर आने तक प्याज को यहां पर हमें अच्छे से चलाते हुए भून लेना है तो यहां पर देखिए प्याज है वो अच्छे से भून चुके तो अब इसे में साइड में करके ना एक प्लेट में बरतन में निकाल लेंगे ताकि जो एक्स्टर ओयल है वो कराही में ही निकल जाए अब करा तो आप यहां पर कर सकते हैं अब इसमें आदा चुटा चमा जीरा पॉडर चौथा चुटा चमच का लिमिच का पॉडर डाल देंगे टेस्ट के कोडिंग नमक डाल देंगे मतलब सोया बीन और यहां सिमला मिर्च है उस हिसाब से नमक डालेंगे और इन्हें हम चलाते हुए 3-4 मिनिट अच्छे से भून लेंगे यहां पर भी हम भून लेंगे इसलिए न कि मसाले के साथ यह अच्छे से नहीं भूनते हैं तो अभी यह 3-4 मिनिट भूनने के बाद इ पर उसे यहां पर उसे डाल डेंगे और इसे हम इस तरीकेसे तेल में चला कर मिला लेंगे और इसे थोरी दिर भूनने देंगे इस तरीकेसे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो यहां पर देखिए सारी चीज़ा चते बून चुके त Susy चुकत है तो इसमें अम पृड़ कम होते हैं siis तो अमने डाले हैं नौर्मल वाले डाले हैं तो एक ही डाले मतलब तीखें या फिर जैसा तीका ही पसंद हूँ aha जेर, मेरिच और फ़ोष जीरा पॉरर खेंज हैंा जिरा राफ फिल्ग और मिर्च और चमच कॉट पड़र डालकर के रहे हैं oppressory can यह देखिए इस तरीके से और इधर इतनी देर में यह जो टमाटर और मसाले थे वो भी अच्छे से पक चुके हैं तो इन्हें हम एक बार इस तरीके से अच्छे से चला लेंगे और उसके बाद हमने जो प्याज भूने हुए पीसे थे ना उसे इस कराही में ही डाल देंगे जार में थोरा सा पानी डाल के भी मैं डाल रही हूं ताकि जो लगे हुए प्याज है वो भी हम कराही में डाल देंगे अब क्या करेंगे कि इन्हें हम अच्छे से चलाते हुए पहले मिक्स कर लेंगे और इन्हें थोरी देर हम अच्छे से भून लेंगे मसाले जब तक अच्छे से भूनेंगे नहीं न तो सबजी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा चाया कोई भी सबजी आप बनाए तो यहाँ पर देखिए मसाले वो अच्छे से भून चुके है तो अब इसमें हम आधा चोटा चमच गरम मसाला ढाल देंगे और इसे चलाते हुए बस हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है तो गरम मसाला मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर ना आधा कप के करीब दही डाल देंगे तो दही को पहले अच्छे से फेट कर तब अप डाले और गैस का फ्लेम यहाँ पर एकदम लो रखे तो बस दही मिक्स करने के बाद अब हमने जो सोया बीन और सिमला मिर्च फ्राइ करके रखा था ना उसे डाल देंगे भून के मतलब हलका और एक चमच कसूरी मेथी डाल देंगे से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसके साथ इसमे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल तो इसे देख़े दो तिन मिनट भूनने के बाद अब हम क्या करींगे देख में पानी डाल देंगे ? यहांपर मैं देख़ास कहीं करीब हम पानी डालॹे के बाद इसे चार से पाच मिनट ना हम यहाँ पर मसालों के साथ अच्छे से पकाएंगे जिससे की टेस्ट है मसालों का अंदर सोया बिन में अच्छे से चला जाए तो अब चाहे तो इसे ढखकर भी पका सकते मैं इसे भिना ढगे ही पका रहे हूं पाच मिनट हो चुके हैं और मैंने यहाँ पर एक टमाटर डाल दिया इस तरीके से लंबाई में काट कर अगर आपको जादा टमाटर पसंद हो इस तरीके से तो डाले नहीं तो स्किप कर दे अब हम गैस बंद करके न सबजी को 10 से 15 मिनिट के ढ़ग देंगे 10 से 15 मिनिट के बाद देखिए सबजी का ट किस्ती सबजी बनकर तयार हो जाते है आप एक बार इसे जरूर ट्राइ करें आपको बहुत ही पसंद आएगा तो फिट देर की इस बात की आभी बनाए खाएं एंजॉय करें मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ